अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे हैं आप सब? अभी इस वीडियो में बात करेंगे सऊदी अरब की मोस्ट इम्पोर्टेंट न्यूज़ आज की, खासकर वीज़ा से रिलेटेड। थंबनेल पे आपने देख लिया होगा कि मैंने लिखा क्या है। सो, बहुत सारी अपडेट्स है वीज़ा को लेकर के, नया वीज़ा को लेकर के अपडेट्स है। पंद्रह जनवरी से नया कानून लागू हो जाएगा, 99% चांस है। तो कोई भी सर्कुलर वगैरह मैं आपको शेयर नहीं करूंगा, बस डिटेल आपको बताऊंगा। प्लस उमराह करते हुए, उमराह करते जा रहे थे और रास्ते पे कार की एक्सीडेंट हो गई, कार एक्सीडेंट हो गया और पूरी फैमिली की मौत भी हो गई। इसके बारे में अपडेट शेयर करेंगे। तो ढेर सारी अपडेट्स है, वीडियो को शेयर कीजिएगा। ये वाली वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लोगों को शेयर कीजिए, आगे पहुंचाइए, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी न्यूज़ मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। प्लस अगर आप नया काम करा रहे हो सऊदी अरब का तो प्लीज़ इस वीडियो को ध्यान से देखिए और शेयर कीजिएगा। हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, पहली बार आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो। नया साल में आप लोग देख रहे हो मुझे, हर दिन मैं कुछ ना कुछ लेटेस्ट अपडेट्स के लिए इस चैनल पे आता रहता हूँ। पुरानी वीडियोस में आप जाके देखेंगे तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। ड्राइवर की लाइफ आप देखना चाहते हैं तो मेरे व्लॉग वाला चैनल है jawaidvlog, और उस पर जाके देख सकते हैं। पुरानी वीडियोज़ में आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। आइए न्यूज़ जानते हैं। सबसे पहले हम बातचीत करेंगे कि नया सिस्टम पंद्रह जनवरी से क्या लागू होने जा रहा है वीज़ा को लेकर के। आप सबको याद होगा, मतलब 2023 का जनवरी जब शुरू हुआ था नया नया, इसी साल, पिछले एक साल, उस टाइम में एक अपडेट आई थी कि पीसीसी पीसीसी होगा, पीसीसी होगा, पीसीसी का सिस्टम ख़त्म हुआ। इसके बाद इन्होंने बायोमेट्रिक सिस्टम किया है, जो कि विजिट वीज़ा और फैमिली वीज़ा वाले लोगों के लिए रिक्वायरमेंट था, वर्क वीज़ा वालों के लिए रिक्वायरमेंट नहीं था। तो सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से कुछ ऑफिशियल अपडेट्स जो कि कुछ कैंसिल किए गए थे, उसको लेकर के इंडियन गवर्नमेंट ने अपने ऑफिशियल बॉम्बे वाले कॉन्सुलेट पर शेयर किया सर्कुलर, जो मैं यहाँ पर आपको शेयर नहीं करूँगा क्योंकि सर्कुलर मुझे कहीं मिला नहीं। एज ऑफ न्यूज़ मुझे कहीं से पता लगी है ऑफिसेस के थ्रू, तो मैं आपको बता रहा हूँ। खासकर जितने भी ट्रैवल एजेंट हैं उन सबको कहा गया है, स्पेशली जो वीज़ा स्टैंपिंग कर रहे हैं सऊदी अरब का, उन सब के लिए कहा गया है कि अगर अब विजिट वीज़ा हो या वर्क वीज़ा हो या कोई भी वीज़ा हो, तो यहाँ पर मैं बोलना चाहूँगा, अगर कोई वर्क वीज़ा की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, सिर्फ सऊदी अरब की वर्क वीज़ा की, visit visa, family visa, business visa को हम साइड रखते हैं। तो यहाँ पर अपडेट दिया गया है कि पंद्रह जनवरी से, ठीक है, वर्क वीज़ा जो हम स्टैंपिंग कराते हैं उसके लिए बायोमेट्रिक देना पड़ेगा, ठीक है ना। पंद्रह जनवरी सोमवार है, लागू हो जाएगा। और स्पेशली अगर आपको कहीं विजिट नहीं करना है किसी भी ऑफिस वगैरह में, तो आपको V C dot Tashheer dot com पर जाकर रजिस्टर करना होगा अपना बायोमेट्रिक जो भी डिटेल्स है, ठीक है। ऑफिशियली वर्क वीज़ा के लिए ये नियम लागू कर दिया गया है। ये कोई बड़ा तीस मार खां वाला न्यूज़ नहीं है, बस न्यूज़ ये है कि बायोमेट्रिक सिस्टम वाला अपडेट दे दिया गया है नया वीज़ा, तो वही बायोमेट्रिक सिस्टम कर दिया गया है। फ़िलहाल ये पंद्रह जनवरी से लागू होगा और नहीं भी हो सकता है, बट ये अपडेट मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, मैंने किसी का काम करवाया है तो उनकी जो वीज़ा स्टाम्पिंग है वो हो गई। तो ऑफिस वालों ने कहा, तो इसके लिए मैंने कहा आप लोगों को शेयर कर देता हूँ। बाकी देखते हैं 15 जनवरी से क्या होता है। हम आपके सामने शेयर कर रहे हैं, सप्लायर पकड़े गए हैं खासकर बाहा में, जो कि ड्रग्स की तस्करी कर रहे थे, ठीक है। तो नारकोटिक्स विभाग ने इनको अरेस्ट किया है। ये अजनबी थे, इनको जेल की हवा खिलानी पड़ेगी। मैं आप सबसे एक वीडियो भी शेयर करूंगा जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये सऊदी अरब का नया कैफ़े का कुछ सिस्टम बनाया है जो कि ट्रेंड आ गया है रियाद सीज़न में, पता नहीं क्या ये सब देख करके। एक कॉफ़ी शॉप है रियाद के अंदर में जहाँ ये डांस कर रही है। ये नया ट्रेंड आया है सऊदी अरब का, क्या कहेंगे आप। इसके साथ ये एक भाई साहब हैं, इनको पकड़ा गया है क्योंकि ये चोरी वोरी करके भाग रहे थे, इनके हाथ काटने का टाइम आ चुका है। हमने शेयर करेंगे रियाद से उमरा जाते समय एक यातायात दुर्घटना में यमनी डॉक्टर और उनके पूरे परिवार के 4 आदमी थे कार में। देख सकते हैं लेक्सस कार थी जो कि ख़त्म, बिल्कुल ही ख़त्म हो गई। कोई भी आदमी ड्राइव करते हुए मक्का मदीना दम्माम जद्दा रियाद ड्राइविंग कर रहे हो, मैडम कफिल को लेके जा रहे हो, रास्ते में मोबाइल मत चलाना क्योंकि इनकी मौत मोबाइल चलाने से ही हुई है। तो ये मक्का, रियाद से मक्का की जा रहे थे, मक्का मैं भी गया हूँ, रास्ता कोई दिक्कत नहीं है, ख़राब नहीं है, ऑल ओके है, ठीक है। तो इनका एक्सीडेंट मोबाइल चलाने से भी हुआ। दूसरी बात यह है कि इनका एक्सीडेंट उल्टे साइड से ट्रक आ रहा था जिसकी वजह से इनकी मौत हो गई, ठीक है। विपरीत दिशा से आ रहा ट्रक वाहन पर पलट गया जिससे उनकी मौत हो गई, ठीक है। और अब ऐसे लोग बताओ उमरा करने जा रहे थे और रास्ते में ही इनके साथ ये हो गया। अल्लाह सभी भाइयों को उमरा हज नसीब फरमाए, जिनके नसीब में रहता है वो अपना उमरा कर ही लेते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। ये हादसा मुजामिया पहुंचने पर हुआ था। उल्टे साइड से एक पाकिस्तानी ट्रक ड्राइवर उनकी कार और अन्य 2 वाहनों से टकरा कर पलट गया, ठीक है। देख रहे हो, उल्टे साइड से पाकिस्तानी ट्रक ड्राइवर, ठीक है ना, भाई साहब की तो लाइफ चौपट हो जाएगी, ये पाकिस्तानी ट्रक ड्राइवर की तो लाइफ चौपट हो जाएगी और बर्बाद, तबाह बर्बाद हो जाएगा भाई पाकिस्तानी का तो बुरा हाल होने वाला है, समझ लो, ठीक है। तो ये देख लो, ये दुर्घटना हो गई, बहुत ही सैडेस्ट न्यूज़ है। मक्का जाते वक्त हो गया रास्ते में, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं, फ़ोटो देख लीजिए। तेरह, ठीक है, तेरह आदमी एक्सीडेंट में मारा गया है, ठीक है, जो कि यहाँ पर फैमिली के, एक फैमिली के पांच मेंबर हैं, ठीक है। ये जो एक्सीडेंट वाली अपडेट मैंने शेयर की मक्का वाले रास्ते में बात जो है वो ट्रक ड्राइवर की वजह से हुआ, तेरह लोगों की मौत हुई है। बताओ, पाकिस्तानी की तो ज़िंदगी झंड हो जाएगी। एक अपडेट, आप इसके बारे में क्या कहेंगे? ये वीडियो आप देख रहे हैं, ये वीडियो कहाँ की होगी? सबसे पहले तो मैं बोलूँगा कि ये भाई साहब स्मृति ईरानी इस प्लेस पे क्या कर रही है। मैं इस वीडियो को बड़ा करूँगा और इस वीडियो के बारे में आप अपनी राय ज़रूर दीजिए। ये देख लीजिए, मदीना, नियर मदीना के पास में है। ये लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, ये यहाँ पर अलाउ कैसे हो गए, मुझे नहीं पता। ये भाई साहब हमारे एम्बेसी के ऑफिसर हैं और ये भी भाई साहब हमारे एम्बेसी के ऑफिसर भी दिखा रहा हूँ दोबारा से रिपीट करके। ये देख लीजिए, ये भी भाई साहब हमारे एम्बेसडर हैं सऊदी एम्बेसी के इन, इंडिया के। What is she doing in Medina just near Masjid Al Nabawi? Why are they allow in Haram Sharif? हिंदुओं को अलाउ कैसे हो गया? कुछ हमारे हिंदू भाई बुरा मत मानिएगा, जो नियम है सो नियम है। आज 22 जनवरी को आप लोगों का अयोध्या का उद्घाटन होगा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत ज़बरदस्त, कोई दिक्कत नहीं है। बट हो सकता है कल को आप कानून बनाएंगे वहाँ पर कोई मुस्लिम की एंट्री नहीं हो, क्योंकि आप लोगों को कुछ ना कुछ डर है। लेकिन हमारे यहाँ खासकर मक्का मदीना को बहुत साफ़ सुथरा माना जाता है। हम ये नहीं कह रहे हैं कि आपकी किसी को डिसरिस्पेक्ट कर रहा हूँ, कानून सबके लिए बराबर है। जब एक काम करने वाला अजनबी इस प्लेस पे नहीं जा सकता तो मंत्री क्यों आ गया? आप अगर सऊदी में हो, जद्दा के एरिया में हो, मदीना के एरिया में हो, आप जॉब करते हो, तो क्या आपको एलो है? कंपनी वाले बोलते हैं कि उधर जाना नहीं जाना, क्योंकि लिखा हुआ है कि कोई किसी गैर मुस्लिम की एंट्री मक्का या मदीना में नहीं है। मैं अब आप समझ गए मैं क्यों बोल रहा हूँ। जब कोई काम करने वाला बंदा इस एरिया में नहीं आ सकता जो हिंदू भाई हैं, तो ये मंत्री को अलाउ क्यों हुआ, आखिर क्यों? बस जस्ट नियर मदीना के पास में। बाकी भाई अयोध्या का उद्घाटन हो रहा है, बहुत बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं है। ये मेरे को बड़ा बेकार लगा क्योंकि हमारे अजनबी भाई जब इस जगह पे काम नहीं कर सकते, उनको भी घूमने का शौक़ है, उनको भी देखने का शौक़ है, जब उनको अलाउ नहीं है यहाँ पे, तो ये भाई इनको अलाउ कैसे हो गया? मैं तो ये सोच रहा हूँ वहाँ की गवर्नमेंट इनको अलाउ कैसे कर दिया। चलो अब अब मैं सोच सकता हूँ, हो सकता है ये मंत्री हैं इसके लिए इनको अलाउ कर दिया होगा, बट ऐसा नहीं होना चाहिए। कानून तो सबके लिए बराबर है ना, अलग क्यों है? किसी के लिए अलग तो है, नहीं होना चाहिए अलग। खैर, मेरी कुछ बातों से कुछ बुरा लगा हो हमारे हिंदू भाइयों को तो माफ़ी चाहूँगा, क्योंकि यार जो न्यूज़ है वो मैं आपको बता रहा हूँ, बाकी खैर अपने पसंद की तरफ से कुछ नहीं शेयर कर रहा। वीडियो शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, नए हैं तो वीडियो शेयर जरूर करना। दुआ में याद रखें, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।